लीतर क्यों भरी उदासी है, ये भरी नदी क्यों प्यासी है, हर बार दिशा सुलजाएगा, यह जीवन गंगा काशी है पुरानी घटनाएं पुरानी है, हम उनसे केवल सीख ले, बाकी छोड़ दे बाकी तो यह जीवन है, यहाँ आपदाएं भी कम नहीं है, और संभावनाएं भी कम नहीं है हमें जो अनुभव मिले, उसे सहेज कर रखने में ही हित है क्योंकि यही अनुभव हमें जीवन में हर मुश्किल का सामना करने की हिम्मत देते है मिलना, नमिलना, खोना पाना, ये सब हमारे जीवन के स्तम्भ है इन सब से हमें दोचार होना ही पढ़ता है इससे हमें घवराना नहीं चाहिए बलकि उसका सामना करते हुए आगे बढ़ते रहना चाहिए आज इसी भाव पर मैं एक कविता पढ़ना चाहता हूँ और ये कविता दरसल मैं हरिवन श्राय बच्चन जी की एक कविता पढ़ रहा था जो बीत गई सो बात गई उसमें एक पंक्त याती है कि बोड़ना चाहिए